ठीक है, तो देखिए इंपॉर्टेंट क्रॉप पेस्ट, ठीक है, जो हमारी मेन मेन क्रॉप्स हैं उसके कौन कौन से पेस्ट्स हैं। देखिए सबसे पहले क्रॉप वाइज चलेंगे राइस के पेस्ट, ठीक है, इंपॉर्टेंट है राइस के पेस्ट कौन कौन से हैं उसकी बात करेंगे। तो देखिए सबसे पहले है राइस stem borer या येलो stem borer जिसको बोला जाता है, ठीक है, ट्राइपोराइजा इंसर्टुलस या फिर स्कर्पोफेगा इंसर्टुलस, पायरेलिडी और लेपिडोप्टेरा, ये इसके फैमिली ऑर्डर है। मोस्टली इनसे क्वेश्चन नहीं पूछा जाता, लेकिन ध्यान में रखना, ठीक है, कौन से पेस्ट का क्या नेम है, फैमिली ऑर्डर, इसका कोई शॉर्टकट भी नहीं है ना, ये आपको याद करना ही पड़ेगा। फिर देखिए अब यहाँ पे मैंने वही चीज़ मेंशन की है जो इम्पोर्टेंट है, सिम्टम्स इसके, ठीक है, ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ क्योंकि कंप्लीटली ना तो आप इसको याद रख सकते हो और ना ही ज़रूरी है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले अगर stem borer की बात करें तो डेड हार्ट सिम्टम बनता है इसमें, ठीक है। डेड हार्ट एक्चुअली होता क्या है, देखिए स्टार्टिंग के टाइम जब क्रॉप ग्रो होती है उसमें जब इसका अटैक होता है तो सेंट्रल शूट जो होती है, ठीक है, सेंट्रल शूट जो होती है बीच की, वहाँ पे क्या होता है, इसका डैमेज होने की वजह से ये ऊपर की जो कलिका होती है वो सूख जाती है। ये वाइट ईयर के है, इसको मत ध्यान देना, ये वाइट ईयर के सिम्टम है, मैं बता रहा हूँ आपको। ये ऊपर की जो है बीच की कलिका वो सूख जाती है, है ना, सेंटर पोर्शन जो होता है, तो इसलिए उसको क्या बोलते हैं, डेड हार्ट बोला जाता है, ठीक है। तो देखो dead heart at vegetative state which turns brownish curls and dries off. Dead heart समझ में आ गया। देखो जो सेंटर पोर्शन जो होता है इंसेक्ट के अटैक की वजह से, ठीक है, this portion will dried up, ठीक है, सूख जाता है, इसके लिए इसको क्या बोलते हैं, डेड हार्ट बोला जाता है। एक तो ये सिम्टम हो गया। दूसरा है वाइट ईयर या वाइट हेड, ठीक है, एट हेडिंग स्टेज, यानी उस स्टेज जब ग्रेन डेवलपमेंट हो रहा होता है, ठीक है, उस समय ये देखने को मिलता है। इसमें क्या होता है, जो, अ, जहाँ ग्रेन फिलिंग होती है, अब ये जो सिम्टम दिख रही है ये वाइट ईयर के सिम्टम है, ठीक है। ग्रेन फिलिंग जहाँ पे होती है वो क्या होता है, या तो एम्प्टी रह जाता है, खाली रह जाता है, या फिर उसमें क्या है, कुछ हाफ पोर्शन में ग्रेन्स भरते हैं, कुछ खाली रह जाता है, तो उसको क्या बोलते हैं, वाइट ईयर या वाइट हेड डिजीज बोलते हैं, ठीक है। तो ये सिम्टम भी किसका है, at heading stage with empty partially filled grains, this is called white ear और white head due to stem borer. अब देखिए नेक्स्ट, इसके एग मासेस जो है वो कहाँ पे मिलते हैं, टेंडर लीफ पे। ये हमने पहले भी बात की, नर्सरी स्टेज में, एट नर्सरी स्टेज क्या होता है, देखिए इसके जो प्लांट्स होते हैं उसके ऊपर इनकी एगलिंग जो होती है वो बिल्कुल टिप पे होती है, मान लो ये लीफ है तो इस जगह टिप पे इसकी क्या होती है, एग लेइंग होती है। फिर जब हम इसको ट्रांसप्लांट करते हैं, फील्ड के अंदर ट्रांसप्लांट करते हैं, तो हम यहाँ से इसको काट देते हैं, जिसको क्या बोलते हैं, क्लिपिंग ऑफ टिप्स, ठीक है। क्लिपिंग ऑफ टिप्स किसमें यूज किया जाता है, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। In which crop clipping of tips should used of, देखिए clipping of tips of the seedling prior to transplantation, ठीक है, aids in the elimination of eggs, eggs के एलिमिनेशन को रो-, अ, उसको एलिमिनेट करने के लिए हम क्या करते हैं, उसकी क्लिपिंग करते हैं, ठीक है, समझ में आ गया। तो ये तो थे इसके सिम्टम्स। अब देखिए कुछ मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस, कार्टेप हाइड्रोक्लोराइड है जो यूज़ किया जाता है, कार्बोफ्यूरोन, क्लोरेंटानिलिप्रोल, फ्लूबेंडामाइड, क्लोरपाइरीफोस या एजेडिरेक्टिन, ये सारे के सारे जो है इसके लिए हम केमिकल्स हैं वो यूज़ करते हैं, ठीक है, क्लियर है। ये देख लीजिए इसका लार्वा जो है ना वो इस तरीके से जब ये डेड हर्ट बनता है तो हम बीच में से जब इसको निकालते हैं तो ये इजीली पुल आउट हो जाता है। फिर आप जब इसको खोल के देखते हो तो इसके अंदर आपको इसका लार्वा इस तरीके से दिख जाता है, ठीक है। फिर देखिए राइस leaf folder, नेक्स्ट है राइस leaf folder. अब leaf folder में देखिए क्या होता है, the larva fold the leaves, eat out the green tissue and produce white streak. यानी स्टार्टिंग में जो अर्ली लार्वा होता है, ठीक है, वो क्या करेगा, यहाँ से देखिए ये दिख रहा है सबको, this is white streak. Starting का जो लार्वल स्टेज होती है वो क्या करता है, लीफ के जो मार्जिन्स होती है वहाँ से ग्रीन जो पार्ट होता है, ग्रीन टिश्यूज, उनको फीड करना स्टार्ट कर देता है और इससे क्या बन जाती है, वाइट स्ट्रीक्स बन जाती है, ठीक है। तो ये हो गया द डैमेज हाईएस्ट अगस्त और अक्टूबर के अंदर जो है इसका डैमेज ज़्यादा होता है। ईटीएल, अब देखिए ये हर पेस्ट के लिए ईटीएल लेवल डिसाइड होता है, मैंने पहले भी आपको बताया था। तो इस केस में क्या होता है, टेन परसेंट, यानी कि जब ये लीव्स का डैमेज टेन परसेंट तक पहुंच जाता है तो इसका मतलब ये क्या है, इसका ईटीएल लेवल है, ठीक है। तो स्टार्टिंग में ये वाइट स्ट्रिक्स बनती है, उसके बाद धीरे धीरे ये जो है लीफ है ये फोल्ड होना स्टार्ट हो जाती है साइड से, क्योंकि देखिए यहाँ से अब इसको इसने फीड कर लिया तो ये पोर्शन कमज़ोर हो गया, तो अब ये धीरे धीरे फोल्ड होना स्टार्ट हो जाएगा। इसी वजह से इसको क्या बोलते हैं, leaf folder बोला जाता है, सिम्टम्स की वजह से। फिर मैनेजमेंट देखिए, सेम कार्टेप हाइड्रोक्लोराइड, क्लोरेंटानिलिप्रोल, फ्लूबेंडामाइड, क्लोरपाइरीफोस या एजेडिरेक्टिन, ये सारे के सारे क्या है हम यूज़ करते हैं इसके लिए।
फिर देखिए नेक्स्ट है ब्राउन प्लांट हॉपर, BPH. अब इसमें देखिए क्या होता है, सबसे इंपॉर्टेंट जो सिम्टम है वो क्या है, हॉपर बर्न सिम्टम है, ठीक है, हॉपर बर्न सिम्टम है। इसमें क्या होता है कि जो प्लांट का अपर पोर्शन होता है वो ब्राउनिश कलर का हो जाता है, ठीक है, उसमें से जो है ग्रीन पोर्शन जो है वो ब्राउन में बदल जाता है और दूर से देखने पे आपको ऐसा लगता है जैसे फील्ड जला हुआ हो, है ना, इस तरीके से। और ये आइसोलेटेड पैचेस में दिखता है। अब यहाँ दिख रहा है आपको ये फील्ड देखिए, इट सीम्स लाइक बर्न्स, है ना, जैसे फील्ड जल गया हो। तो ये सिम्टम किसके हैं, ब्राउन प्लांट हॉपर के। अब देखिए ब्राउन प्लांट हॉपर, हॉपर है, हॉपर कौन से ऑर्डर में आते हैं, हेमिप्टेरा ऑर्डर में आते हैं ना। तो ऑर्डर का मैंने पहले ही आपको बताया था, piercing and sucking mouth parts होते हैं। तो इसके साथ साथ हनी ड्यू का सिक्रेशन होता है, हनी ड्यू का सिक्रेशन होगा तो क्या होगा, शूटिंग मोल्ड जो फंगस है उसका भी अटैक हो जाता है इसमें, ठीक है। अफेक्टेड स्टेम्स टर्न सॉफ्ट, यानी कि इसके जो स्टेम्स हैं, अफेक्टेड स्टेम्स जो होते हैं ये सॉफ्ट हो जाते हैं, सॉफ्ट हो जाते हैं। और इसका स्ट्रो जो होता है, पेडी स्ट्रो मेनली हम यूज़ करते हैं, इवन चारे के फोडर के तौर पे भी यूज़ किया जाता है, लेकिन ये फिर अनफिट हो जाता है स्ट्रो के रूप में, हम इसको काम में नहीं ले सकते। और मोस्ट इम्पोर्टेंट, ये कौन से वायरस का वेक्टर भी है, ग्रासी स्टंट वायरस का और रेग्ड स्टंट वायरस, ये दो वायरस ऐसे हैं जिनका ये एज ए वेक्टर काम करता है, ठीक है। तो ये पूछ सकते हैं वेक्टर का नाम। अब देखिए इसके लिए स्पेसिफिक जो चीज़ है, एक तो क्लोजर स्पेसिफिक है ना, ये सॉरी स्पेस जो है वो जगह मतलब प्रॉपर होनी चाहिए, इनके बीच जो लाइन के बीच स्पेसिंग होती है प्लांट्स के बीच वो प्रॉपर होनी चाहिए। जितना डेंस होगा इसका डैमेज उतना ही ज़्यादा होता है, ठीक है। तो प्रॉपर स्पेसिंग होनी चाहिए ट्वेंटी इंटू फिफ्टीन सेंटीमीटर। फिर देखिए अल्टरनेट ड्राइंग एंड वेटिंग, ये मैंने आपको आज भी बताया था पहले भी, स्पेसिफिक है जो सिर्फ इसके लिए यूज़ होता है। फील्ड को एक बार इरिगेशन देंगे, फिर थोड़े टाइम के लिए उसको ड्राई अप होने देंगे, फिर दोबारा करेंगे, तो इससे क्या है इसको मैनेज किया जा सकता है। फिर इसके बाद देखिए rice green leaf hopper, hopper है, सेम ऑर्डर है, सेम सिम्टम्स है, बस ये ध्यान रखना कि ये कौन से वायरस को ट्रांसमिट करता है, टुंगरो को, ठीक है। बाकी सेम है, येलोविंग होगी, स्टंटिंग होगी, क्योंकि देखिए फीड करेगा तो येलोविंग होगी, और ग्रीन पार्ट्स को फीड करेगा तो येलोविंग हो जाएगी, प्लांट्स की हाइट कम रह जाती है, स्टंट ग्रोथ होती है, ठीक है, बाकी सब कुछ सेम है। फिर देखिए white backed plant hopper W B P H, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसका भी डैमेज देखने को मिलता है। इसका ए टी एल लेवल देखिए फाइव प्लांट हॉपर्स पर हिल, ठीक है, सारे हॉपर्स जितने भी हैं ना सबका ही ध्यान रख लेना कि अगर फाइव हॉपर्स आपको मिलते हैं पर प्लांट पर हिल तो उसका क्या है, ये इसका ए टी एल लेवल है। उस समय हमें कंट्रोल मेजर सप्लाई करने पड़ेंगे।
बाकी ये उसके मैनेजमेंट है, कुछ पेस्टिसाइड्स हैं जो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, ये तो आपको याद करने पड़ेंगे अभी, है ना, इनका शॉर्टकट कुछ नहीं है। इसीलिए मैं आपको कह रहा हूँ इसको आप देखोगे ना, कंपेयर करना पहले, जैसे राइस हो या कोई दूसरी क्रॉप हो जिनके अंदर कॉमन देख लेना पहले तो ऑर्डर कि हेमिप्टेरा ऑर्डर के जितने भी पेस्ट है उनको मैनेज करने के लिए कौन सा पेस्टिसाइड ऐसा है जो कॉमनली यूज़ हो रहा है, आपको लगभग कॉमन मिलेंगे सारे, तो बस उनको एक बार याद कर लो कि अगर इस पेस्ट का डैमेज हो रहा है तो इस पेस्टिसाइड का यूज़ करना है, तो बार बार आपको यहाँ ये चीज़ पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। Then next rice ear head bug या Gundhi bug जिसको बोलते हैं। देखिए नाम से ही फेमस है Gundhi bug, इसका मतलब क्या होगा कि एक ऑफेंसिव स्मेल आएगी, ठीक है। जब मिल्की स्टेज होती है, जब ग्रेन फॉर्मेशन होता है, उस टाइम इसकी डैमेज की वजह से एक ऑफेंसिव स्मेल आती है, ठीक है, जिसकी वजह से इसको क्या बोला जाता है, Gundhi bug बोला जाता है। ऑर्डर कौन सा देखिए इसका, हेमिप्टेरा। और वैसे भी बग से आपको पता लग गया होगा कौन सा ऑर्डर होगा, हेमिप्टेरा ऑर्डर होगा। देखिए बहुत, अब हेमिप्टेरा है तो दोनों ही स्टेज नुकसान करेगी ना, निम्फ और एडल्ट, ये भी क्लियर है। तो nymph and adult suck juice from grains in milky stage, mostly कब होता है इसका डैमेज, मिल्की स्टेज पे, ठीक है। ऑल्सो फ्रॉम पेडंकल लीव्स और स्टेम, यानी कि जितने भी पार्ट्स है सबसे ही ये क्या है, जूस को है जो सेप होता है उसको सक करता है। Affected grains become shrivelled and chaffy, ये दिख रहा है आपको जो ग्रेन्स हैं वो ऐसे चारे की तरह नजर आते हैं, ठीक है, जो इसका डैमेज होता है उसके बाद, ठीक है। तो ये भी इसका क्या है, एक सिम्टम है। Brown spot is observed at the feeding site, ठीक है, जहाँ पे ये फीड करते हैं वहाँ पे हमें क्या है, इस तरीके से कहीं ना कहीं आपको ब्राउन स्पॉट्स दिखाई देंगे, तो ये क्या है, इसका एक सिम्टम है। शूटिंग मोल्ड डेवलप्स, ये तो आपको पता ही है, अगर हेमिप्टेरा ऑर्डर है, है ना, सकिंग टाइप का पेस्ट है तो शूटिंग मोल्ड तो होना ही होना है। फिर देखिए लास्ट में क्या होता है, अगर इसका डैमेज ज़्यादा हो जाता है तो या तो पुअर क्वालिटी के ग्रेन्स बनेंगे, या फिर कई बार क्या होता है, ग्रेन्स आर एम्प्टी, सॉरी मतलब आ, हाँ, जो ग्रेन्स है वो बनते ही नहीं है। जो इसकी आ, बात करें ईयर बोलते हैं ना, वो खाली रह जाती है, ठीक है, उसके अंदर ग्रेन्स बनते ही नहीं है। फिर देखिए नेक्स्ट है rice hispa. Rice hispa serious pest है राइस का, और इसका मेन पहचानने के इसके सिम्टम्स क्या होते हैं, देखिए जो इसकी बॉडी होती है इसके ऊपर स्पाइंस पाए जाते हैं, ठीक है, चमकीला ब्राइट कलर होता है इसका, जिसके ऊपर स्पाइंस पाए जाते हैं। देखिए Numerous short spines on the body and bluish black जो है इसका कलर होता है, शाइनी, जिससे हम इसको इजीली पहचान सकते हैं। डैमेज देखिए, अब इसका ऑर्डर देखिए क्या है हिस्पा का, कोलियोप्टेरा। कोलियोप्टेरा ऑर्डर है तो इसकी ग्रब और एडल्ट दोनों स्टेज ही नुकसान करती है, ठीक है। तो देखिए ग्रब में क्या है, ये एज ए लीफ माइनर काम करता है। लीफ माइनर के डैमेज पता है क्या होता है, लीफ के ऊपर माइंस बनी हुई दिखाई देगी, ठीक है। स्टार्टिंग में क्या है, पतली पतली छोटी छोटी आपको लीफ माइंस दिखाई देगी। बाद में इसका जो एडल्ट होता है वो लीफ पे, लीफ पे जो है वोरेशियस तरीके से फीड करता है, जिससे हमें क्या है इस तरीके की वाइट स्ट्रीक्स आपको देखने को मिलती है, ठीक है। देखिए grub as a leaf miner produce transparent blotch, यानी कि ट्रांसपेरेंट्स आपको ब्लोचेस दिखाई देंगे लीफ के ऊपर। और बाद में एडल्ट जो है ये ग्रीन मैटर को फीड करता है। और कहाँ आप देखिए इसका भी एक सिस्टमेटिक पैटर्न है, पैरेलल टू मिडरिब, ये लीफ की मिडरिब है, ठीक है, लीफ का जो मिडल पोर्शन है इसके पैरेलल आपको दिखने को मिलेगा, ठीक है। दोनों साइड हो सकता है, देखिए यहाँ भी है, यहाँ भी है, ठीक है। तो इस तरीके से मिडरिब के पैरेलल जो है आपको व्हाइट स्ट्रिक देखने को मिलती है, तो वो किसके सिम्टम होंगे, rice hispa के। फिर ये मैनेजमेंट है इसका, क्विनोलफॉस वगैरह। अब देखिए इसके अलावा कुछ पेस्ट जो राइस के बच गए हैं, एक तो गालमिज या गाल फ्लाई, इसका डायरेक्ट आपको ये सिम्टम दे के ही पूछा जाएगा। सिल्वर शूट या ओनियन लीफ सिम्टम जो है वो किसकी वजह से होता है, बस इसके अलावा कोई क्वेश्चन नहीं बनता। फिर देखिए राइस केसवम, इसकी हमने पहले भी बात की है। Leaf cases hanging from rice leaf, यानी कि देखिए क्या होता है, ये जो uh, है कैसवम क्या करता है, इसकी लीफ के पार्ट्स कर देता है, छोटे छोटे टुकड़ों में इसको तोड़ देता है। तो ये पार्ट्स या तो आपको लीफ बिट्स देखिए पानी के ऊपर फ्लोटिंग करती हुई मिलेगी, या फिर ये क्या है हैंगिंग होती है, यानी कि ये कैस इसको क्या करता है, बांधने का काम करता है, आपस में लीफ जो है उनको हैंग कर देता है। इसी वजह से इसके मैनेजमेंट के लिए सबसे इम्पोर्टेंट क्या है, एक रोप या रस्सी जो है वो पास की जाती है। जैसा मैंने आपको बताया था दोनों साइड फील्ड के अंदर दो पर्सन्स खड़े होते हैं, वो फिर रोप को पास करते हैं पूरे फील्ड में से ताकि उसको डिसलोज कर दिया जाए। फिर देखिए marginal rolling in rice seedling, rice thrips की वजह से होता है, ठीक है, यानी कि मार्जिन्स जो है उनकी रोलिंग होना स्टार्ट हो जाती है। इसके अलावा nibbling of rice ear head, defoliation leaving only midrib, ये किसकी वजह से होता है, ग्रास हॉपर की वजह से, ग्रास हॉपर तो ऑर्थोप्टेरा ऑर्डर।